Welcome एक और न्यू धमाकेदार वीडियो में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा, आज हम बात करने वाले हैं RCB टीम के रिटेन प्लेयर के बारे में। जहां पे देखा जाए RCB के फैंस बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो चुके हैं, क्योंकि अगर आप देखोगे रिसेंटली जो मीटिंग हुई थी बीसीसीआई की फ्रेंचाइजी की, वहां पे भी रिटेंशन को लेकर बहुत ज़्यादा बड़ा बवाल मच चुका है। वहीं पर RCB के फैंस पूछ रहे हैं कि ऐसा कौन कौन से प्लेयर है जो हमारी टीम के रिटेन हो सकते हैं और ऐसे कौन कौन से बड़े प्लेयर हैं जो हमारी टीम को छोड़ के जा सकते हैं। देखिए आप लोग को मालूम होना चाहिए कि megaauction होता ही इसलिए जहाँ पर देखा जाए सारी की सारी टीम में देखा जाए एक तरीके से फिर से अपनी टीम रीबिल्ड करें, अपनी स्क्वाड रीबिल्ड करें। और जो देखा जाए टीम पिछड़ गई थी megaauction में, पिछले megaauction में जहां पे RCB टीम हो गई, दिल्ली कैपिटल की टीम हो गई, पंजाब की टीम हो गई, ये टीम में देखा जाए एक बार फिर से अपनी कोर को रीबिल्ड करना चाहती है और अच्छे अच्छे प्लेयर को अपनी टीम में शामिल करना चाहती है। लेकिन उससे पहले कहीं ना कहीं इन्हें अपनी रिटेन और रिलीज प्लेयर की लिस्ट देनी पड़ेगी, जहां पे हम बताने वाले हैं ऐसे कौन से टॉप के प्लेयर हैं जो आप लोगों को रिटेन होते हुए नजर आएंगे। जहां पे हम सबसे पहले नंबर वन पे बात करने वाले हैं किंग कोहली की, viratkohli की। जी हाँ, viratkohli आप लोगों को नंबर वन पर रिटेन होंगे। अब देखिए RCB टीम अठारह करोड़ देती है, उन्नीस करोड़ देती है या फिर बीस करोड़ देती है, वो उनमें उनके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन नंबर वन पे जाहिर सी बात है viratkohli आप लोगों को रिटेन होते हुए नजर आएंगे RCB की टीम में। हंड्रेड एंड टेन परसेंट आप लोग लॉक कर लीजिए। नंबर टू पे अगर हम बात करें, नंबर टू पे RCB की टीम जाएगी कैमरन ग्रीन के साथ। जी हाँ, ये भी आप लोग लॉक कर लीजिए, क्योंकि RCB टीम को एक ऑलराउंडर चाहिए। मतलब आप खुद बताइए यार, IPL में ऐसे कितने ही ऑलराउंडर हैं जो फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर हैं, जो अच्छी खासी पावर हिटिंग करना जानते हैं, अच्छी खासी पेस के साथ बॉलिंग करना जानते हैं। आप लोगों को ले दे के एक आंद्रे रसल का नाम याद आएगा, एक आप लोगों को कैमरन ग्रीन का नाम याद आएगा। वहीं पर अगर हम बात करें तीसरे पे हार्दिक पांड्या हो गए, एक टाइम पे करण पोलार्ड भी ऐसी बैटिंग और बॉलिंग किया करते थे। तो आप लोग खुद सोचिए कि मतलब आप लोग को फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर अब बहुत कम देखने को मिले और कैमरन ग्रीन की जो परफॉर्मेंस थी बहुत ज़्यादा कमाल की थी। बॉलिंग से तो चिन्नास्वामी स्टेडियम में उन्होंने अच्छी खासी बॉलिंग की थी। तो मैं तो कभी भी देखा जाए कैमरन ग्रीन को रिलीज नहीं करता। आपको उन्हें पंद्रह करोड़ देने पड़ेंगे, जाहिर सी बात है नंबर टू पे अगर रिटेन होंगे तो पंद्रह या सोलह करोड़ ही देने पड़ेंगे, लेकिन मैं कैमरन ग्रीन को अपनी टीम में रिटेन करता। नंबर तीन पे अगर हम बात करें तो नंबर तीन पे RCB टीम जाएगी मोहम्मद सिराज के साथ। जी हाँ, मोहम्मद सिराज को भी आप नहीं छोड़ सकते। आप देखिए बहुत सारे लोग बोलेंगे मोहम्मद सिराज की रिसेंटली फॉर्म इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी IPL में, लेकिन देखिए मोहम्मद सिराज जैसा आपको एक कद का प्लेयर नहीं देखने को मिलेगा। आप megaauction में जाएंगे क्या मोहम्मद सिराज से अच्छा बॉलर मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो मेरे हिसाब से आपको मोहम्मद सिराज को रिलीज नहीं करना पड़ेगा, आप उन्हें बारह से तेरह करोड़ में अपनी टीम में आराम से रिटेन कर सकते हो। तो टॉप थ्री तो ये हो गए RCB टीम के रिटेन, जहां पे viratkohli, कैमरन ग्रीन और मोहम्मद सिराज। अब बात आती है बाकी के कौन कौन से प्लेयर जो रिटेन होने वाले हैं, बचे कौन कौन से प्लेयर हैं, क्योंकि Faf du Plessis, Glenn Maxwell बहुत सारे प्लेयर बचे हुए हैं और Will Jacks, Rajat Patidar ऐसे प्लेयर हैं जिन्हें RCB टीम रिटेन करना चाहिए। तो नंबर चार पे RCB टीम जाएगी Will Jacks के साथ। जी हाँ, Will Jacks आप लोगों को नंबर चार पे देखने को मिलेंगे, क्योंकि Will Jacks गलती से megaauction में जाएंगे। मैं बता रहा हूँ कि गुजरात की टीम हो गई, दिल्ली कैपिटल की टीम हो गई, हैदराबाद की टीम हो गई, बहुत सारी ऐसी फ्रेंचाइजी हैं जो Will Jacks के पीछे जाएंगी और RCB टीम उन्हें रीबाय नहीं कर पाएगी, क्योंकि बहुत सारी टीमें जाएंगी। और देखिए megaauction में अगर कोई प्लेयर चला जाता है तो फिर उसे लेने की चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाती हैं। अगर आपके पास रिटेंशन का ऑप्शन है तो आप उन्हें रिटेन कर लीजिए। तो नंबर चार पे Will Jacks हो गए। नंबर पाँच पे मैं इंडियन बैट्समैन रजत पाटीदार को अपनी टीम में रिटेन करूंगा। एक ऐसा spin hitter, proper power hitter player आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा। बहुत सारे प्लेयर आते हैं, बहुत सारे प्लेयर जाते हैं, लेकिन रजत पाटीदार जैसे प्लेयर बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, जिनमें से रजत पाटीदार को मैं रिटेन करूंगा नंबर पाँच पे। नंबर छः पे यहाँ पे आपको एक अनकैप प्लेयर रिटेन करना है, जहाँ पे मैं जाऊंगा यश दयाल के साथ।
क्योंकि आप लोगों को left arm pacer Indian fast bowler वैसे भी नहीं मिलेगा megaauction में, तो मेरे हिसाब से यश दयाल बेस्ट चॉइस रहेंगे। तो मेरे हिसाब से ये मेरी टॉप सिक्स रिटेंशन है। बाकी आप लोग बताइए आपके हिसाब से किस किस प्लेयर को रिटेन करना चाहिए, किस किस प्लेयर को रिलीज करना चाहिए, आप लोग मुझे कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं एक और नई धमाकेदार वीडियो में।